हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म Bscbio Wallah में। आपका इस हमारे लाइव स्ट्रीम में बहुत बहुत स्वागत है। आज इस लेक्चर में हम आपको bsc 3rd semester के जो zoology की टॉपिक है, यानी कि इसमें हम आठवीं यूनिट को पढ़ाने वाले हैं, जो आपकी लास्ट यूनिट होगी। zoology की यह लास्ट यूनिट होगी जिसका नाम है Molecular technique. क्या नाम है? Molecular technique. ये आपके zoology की लास्ट टॉपिक होगी, यानी कि लास्ट यूनिट होगी। इसमें हम लोग को Molecular technique के बारे में जानना है। उसके पहले आपको बता दें, जो प्रीवियस क्लास ली थी मैंने, उसमें आपको मैंने पाँचवें, छठवें, सातवें, इन तीनों का एकदम सेपरेट वीडियो बना दिया है, यानी कि पाँचवीं यूनिट का, छठवीं यूनिट का, सातवीं यूनिट का, इन तीन तीनों यूनिट का और ये आपकी आठवीं यूनिट, ये चार यूनिट की मैंने अपने प्लेलिस्ट में ये सबकी सारी क्लासेस अपलोड कर दी हैं। आप वहां से जा कर के अपने सेमेस्टर की तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि आपका एग्ज़ाम जल्द ही होने वाला है। आप वहां पे जब जाएंगे, हमारे यूट्यूब चैनल पे जब आप विजिट करेंगे तो वहाँ पे हमारे लोगों को जैसे ही आप टच करेंगे तो हमारा प्लेलिस्ट आएगा। प्लेलिस्ट का ऑप्शन प्लेलिस्ट में आपको दिख जाएगा बॉटनी की क्लासेस, bsc 3rd semester zoology की क्लास और बॉटनी की क्लास। बॉटनी की सब मैंने सभी क्लासेस अभी तक पढ़ा के, यानी कि बॉटनी की सभी टॉपिक वह ख़त्म हो चुके हैं, सिर्फ zoology बचा है जिसको हम दो या तीन दिन में इसको भी कवर कर लेंगे। इस प्रकार से आपकी zoology और बॉटनी की सेमेस्टर की जितने भी क्लासेस थी थर्ड सेमेस्टर में वो हमने ले ली है। तो आइए स्टार्ट करते हैं Molecular technique के बारे में। Very good morning to all of you, सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, वालेकुम सलाम। Which your field connected with, let get started. तो आप लोग फटाफट से हेडिंग लगाइएगा, यूनिट नंबर 8 Molecular technique. आइए इसमें समझते हैं कि Molecular technique होता क्या है, आखिर इसका यूज क्या है। तो आप लोग को पता होगा कि मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं। तो, तो यहाँ पे हम उन मॉलिक्यूल्स के बात करेंगे किसके, DNA, RNA, protein, lipid, amino acid जैसे मॉलिक्यूल्स की हम यहाँ पे बात करेंगे। ठीक, इस टेक्निक के माध्यम से हम ये जो डीएनए है, आरएनए है, प्रोटीन है, एमिनो एसिड्स है, इसका सेपरेट करने का काम करते हैं इस टेक्निक के माध्यम से। ठीक, यानी कि ये जो टेक्निक है इसके सहायता से हम लोग जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में, यानी कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का मतलब क्या है, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन, लिपिड, ये सब जो जितने भी चीज़ें हैं, ठीक, इसमें हम लोग इसके सेपरेट करने का काम करते हैं। ठीक, यानी कि जैसे आपको होगा biochemistry में, ठीक, जो भी चीज़ें होंगी जेनेटिक्स रिलेटेड, जैसे आपका आरएनए डीएनए हो गया, ठीक, बायोफिजिक्स से हो गया, तो ये सब सारी चीज़ें उसमें इन्वॉल्व रहेंगी। ठीक, आइए इसी बात को हम अपने लैंग्वेज के माध्यम से समझते हैं। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी technique are common method used in molecular biology. यानी कि ये जो मॉलिक्यूलर टेक्निक है इसका ये कॉमन टेक्निक है, ये साधारणतः यूज करने वाली टेक्निक है जिसका उपयोग हम लोग मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में करते हैं। और कहाँ करते हैं हम लोग? biochemistry में करते हैं, जेनेटिक्स में करते हैं, बायोफिजिक्स में करते हैं, which generally involve manipulation and analysis of DNA, RNA, lipid and amino acid. ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए जो आपका मॉलिक्यूलर टेक्निक है यह म्यूटेशन, आपके जीन में म्यूटेशन होती है जेनेटिक में, उसकी स्टडी करने के लिए, उसके स्टेप्स को जानने के लिए इसका उपयोग करते हैं। पैथोजन का हम लोग किसके उपयोग करते हैं, ठीक, पैथोजन कैसे बढ़ा, कैसे पैथोजन ग्रो कर रहा है, उन सब चीज़ों को इस टेक्निक के बारे से हम लोग समझ लेते हैं। तो आइए इस सब की बातों को एक बार हम आगे समझते हैं कि molecular technique, molecular technique are widely used in mutation and other genetic studies of food borne. ठीक, यानी कि मॉलिक्यूलर टेक्निक का उपयोग हम लोग जेनेटिक्स रिलेटेड टॉपिक भी कर, पे भी करते हैं। Pathogen to increase our understanding into the primary source of food borne pathogen, source of infection, infection and genetics diversities, यानी कि जो भी हमारे प्राइमरी सोर्स हैं, ठीक, पैथोजन के, उन सब के हम लोग इसके द्वारा क्या कर सकते हैं, जेनेटिक स्टडी, तो उसके डाइवर्सिटी के बारे में अध्ययन करते हैं। Molecular biology technique include DNA cloning. DNA किस प्रकार से क्लोनिंग करता है, डीएनए को कैसे काटा जाता है, कैसे उसको जोड़ा जाता है, ठीक, बैक्टीरिया में जो भी हम लोग डीएनए ट्रांसफ़र करते हैं, आरएनए ट्रांसफ़र करते हैं, क्रोमोसोम को ट्रांसफ़र करते हैं, उसकी स्टडी हम लोग यहाँ से भी करते हैं। आगे, अच्छा, किसी कल्चर मीडियम में हम लोग को किसी स्पेसिफिक टाइप का डीएनए आरएनए बनाना है तो भी हम इसी मॉलिक्यूलर टेक्निक का उपयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, the various format of nucleic acid amplification are the most frequently used molecular technique test in the diagnosis of disease. यानी कि जो आपके न्यूक्लिक एसिड्स हैं जिसके सहायता से हम लोग डीएनए आरएनए का एम्पलीफिकेशन करेंगे। एम्पलीफिकेशन का मतलब क्या होता है कि अधिक टेम्परेचर दे के उसको तोड़ देना, यानी कि जब डीएनए को हम लोग ज़्यादा टेम्परेचर देंगे तो वो उसका दोनों स्ट्रैंड क्या हो जाएगा, खुल जाएगा, जिसके माध्यम से हम लोग उसको आसानी से सेपरेट कर लेंगे और अगर उस पर कोई डिजीज़ वाली चीज़ है उसको काट के रिमूव कर देंगे, कोई अगर अनवांटेड चीज़ है तो उसको काट के रिमूव कर देंगे।
तो इसका उपयोग इस तरीके से किया जाता है। इन मेनी क्लिनिक, बहुत सारे जो क्लिनिक्स हैं, ठीक, उसमें हम लोग देखते हैं पीसीआर किया जाता है, यानी कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, जिसका उपयोग हम लोग डायग्नोसिस में करते हैं, यानी कि डिजीज़ के रोकथाम में करते हैं, ठीक। और पीसीआर का सबसे ज़्यादा उपयोग जो आपके डीएनए फ्रेगमेंट होते हैं, ठीक, डीएनए का सिंथेसिस कराने के लिए होता है। यानी कि इसमें क्या किया जाता है कि जैसे डीएनए है, डीएनए का डबल हेलिक्स है, ये सपोज करिए ये डीएनए का डबल हेलिक्स है। अब क्या करेंगे, इस हेलिक्स को पहले हीट करके हम लोग अलग कर देते हैं, फिर इस पर नई, आ, आपके कोडान को जोड़ दिया जाता है, जिस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, आरएनए पॉलीमरेज, सॉरी हाँ पॉलीमरेज चेन रिएक्शन पीसीआर, ठीक। आगे है सिंथेसिस विथ स्पेसिफिक सीक्वेंस, जो भी स्पेसिफिक सीक्वेंस होगा डीएनए का, उसके कोड के साथ, उसके साथ क्या करेंगे, उसको हम कोड कर देंगे, यानी कि जो डीएनए का कोड होगा उसको और एक आर्टिफिशियल कोड को लाकर हम लोग कोडिंग करके एक नए डीएनए का निर्माण करते हैं। बाकी देखिए एप्लीकेशन ऑफ Molecular technique, तो क्या क्या एप्लीकेशन है, यानी कि क्या क्या यूज है Molecular technique की सहायता से। तो पहला है आपका जो Molecular technique की सहायता से हम लोग किसका टेस्ट करते हैं, एचआईवी का। किसका टेस्ट करते हैं, तो फर्स्ट है एप्लीकेशन इन एचआईवी, यानी कि एचआईवी, यानी कि इस Molecular technique के द्वारा हम लोग एचआईवी की भी टेस्टिंग कर सकते हैं, ठीक। आगे है, समझते हैं पहले इसके लैंग्वेज के बारे में क्या बोल रहा है ये। एलिसा टेस्ट, हाँ एक चीज़ और, जब एचआईवी की टेस्टिंग होती है तो उसमें एलिसा, यानी कि एचआईवी एक रोग है, जब इसकी टेस्टिंग किसके द्वारा किया जाती है, एलिसा टेस्ट होता है, ठीक। Is done for the diagnosis for HIV infection, ठीक, यानी कि आपके अंदर एचआईवी का रोग है कि नहीं, ये किसके द्वारा पता लगाया जा सकता है, एलिसा टेस्ट के माध्यम से, ठीक। अगर आपके अंदर एचआईवी होगा तो आपका जो एलिसा टेस्ट होगा वो पॉजिटिव आएगा, अगर नहीं है तो वो नेगेटिव आएगा, ठीक। देखिए वही बात आगे लिखी गई है, if ELISA test is positive it indicate HIV positive. अगर आपका जो एचआईवी टेस्ट वो पॉजिटिव आता है तो इस तब ये होता है कि आपके अंदर एचआईवी का रोग है, अगर वो नेगेटिव आता है तो एचआईवी रोग नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। पीसीआर एलिसा यानी कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, उसके बाद एलिसा का फुल फॉर्म होता है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक, यानी कि enzyme linked immunosorbent assay is an is an immuno detection, immuno detection method, ठीक, यानी कि अगर आपके बॉडी के अंदर किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम्स आती है तो जैसे जेनेटिक, जेनेटिक में रिलेटेड, ठीक, यानी कि आपके एच आई वी जैसी रोग की शिकायत आती है तो हम लोग पीसीआर के माध्यम से, एलिसा पीसीआर के माध्यम से इम्यूनिटी को चेक करते हैं। अगर आपके अंदर इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, ठीक, घाव नहीं भर रहा है, तो हम लोग एक अंदाज़ा लगा लेते हैं कि आपके बॉडी में हो सकता है इस टाइप का रोग हो, तो हम लोग इसका उपयोग करते हैं एच आई वी टेस्टिंग का। In immunodetection that can quantify PCR product directly after immobilization of the biotinylated manufactured DNA, ठीक, on the mic on the microplate, hence molecular technique play important role in diagnosis of diseases, ठीक, यानी कि इसके द्वारा से जो आपका ये है, उसके बाद क्या करते हैं कि जो आपका डीएनए है, ठीक, उसको हम लोग इमोबिलाइज, इमोबिलाइजेशन कर देते हैं बायोटिनिलेटेड के माध्यम से, जिसके दौरान हमको डिजीज़ की जानकारी होती है, है कि नहीं। अगला है आपका application of molecular technique in taxonomy. अच्छा, टेक्सोनॉमी के माध्यम से हमको किस प्रकार से Molecular technique के द्वारा कैसे हम लोग पता लगाते हैं कि क्या हमारे पूर्वज वही हैं कि नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके जैसे दो पेरेंट हैं, ठीक, दो पेरेंट हैं, मदर एंड फादर, ठीक, मदर एंड फादर, उन्होंने बोला उनका एक लड़का है, फादर ने बोला कि ये मेरा लड़का नहीं है, मदर ने बोला कि आपका है। तो अगर इस बात की प्रमाण मिला, प्रमाण चाहिए तो आप किसका उपयोग करेंगे, Molecular technique. अब टेक्सोनॉमी से इसका क्या महत्व है पहले उसको समझिए। जैसे आपको पता होगा कि जो हमारे पूर्वज एंसिस्टर थे वो गोरिल्ला को माना जाता था, किसको, गोरिल्ला को, ठीक। तो अब हमारे एंसिस्टर वो हैं कि नहीं, इसको प्रमाणित करने के लिए डीएनए की सीक्वेंसिंग को चेक किया जाता है, ठीक, यानी कि उनके डीएनए को हमारे डीएनए के सीक्वेंस को चेक किया जाता है क्या सिमिलर है। अगर सिमिलर है तो इससे प्रूफ होता है कि हाँ वो हैं हमारे एंसिस्टर, हमारे पूर्वज। और या तो फिर हम उनका क्या करें, उनके सीरम को चेक कर लें, ब्लड सीरम को चेक कर लें, ठीक, उनका डीएनए फिंगरप्रिंटिंग अपने से करवा लें हम, तो इनके माध्यम से वो सब चीज़ें हो सकती हैं।
तो वही बात लिखी गई है, the molecular genetics help in the reconstructed of genetic relationship between various species, यानी कि दो उपजातियों के बीच में क्या कोरिलेशन है उसमें, उसका चेक हम लोग इसके माध्यम से करते हैं। Closely related species contain नेग्रोबो about similar type of constructed DNA sequence. It help in study of evolution in a sequential manner. ठीक, मैंने बताया ना कि जैसे दो पूर्वज एंसिस्टर हैं, अब पता है कि हमको प्रूव करना है कि वो हमारे एंसिस्टर हैं कि नहीं, तो हम उनके एम्ब्रियो को चेक कर लें, अब उनके एम्ब्रियो को अपने एम्ब्रियो से मिला लें, ठीक, उनके ब्लड सीरम को अपने ब्लड सीरम के इक्वल, अ, मतलब जांच करा दें, ठीक, उनके डीएनए को, अ, जांच चेक करा दें, तो जिसके सहायता से पता लगाया जा सकता है कि वो हमारे एंसिस्टर हैं कि नहीं। अगला आता है आपका application of molecular technique in pharmaceutical industry. देखिए, मेडिसिन वगैरह वाले जो कंपनीज होती हैं, फैक्ट्री होती हैं, तो उसमें भी मॉलिक्यूलर का टेक्निक का बहुत ही रोल होता है, ठीक, यानी कि डिफरेंट टाइप के ड्रग्स बनाने में, ठीक, उसके एनालिसिस करने के लिए क्या यह दवा उस रोग पे वर्क काम करेगी कि नहीं, यानी कि कोई आप दवाई बना रहे हैं किसी स्पेसिफिक डिजीज़ के लिए, अब ये दवाई इस पे वर्क यानी कि अपना काम करेगी कि नहीं करेगी, इसका भी उपयोग हम लोग इसी के माध्यम से कर लेते हैं, यानी कि एप्लीकेशन किसके माध्यम से, मॉलिक्यूलर टेक्निक के माध्यम से। आइए समझते हैं कि pharmaceutical industry analysis is mainly focused in drugs analysis in raw material, ठीक, यानी कि जो कच्चे माल होते हैं किसके, दवाई बनाने के, उसमें हम लोग उसका प्रयोग करते हैं, उसकी एनालिसिस चेक कर सकते हैं कि वो दवाई अच्छी बन सकती है कि नहीं, उसके जो भी मेडिसिन वगैरह जो भी रॉ मटेरियल मिलाया जाएगा उसकी चेकिंग करते हैं कि क्या ये दवाई उस, ये जो मटेरियल है क्या उस स्पेसिफिक डिजीज़ पे वर्क कर पाएगी कि नहीं, ठीक, प्योरिटी चेक कर सकते हैं, उससे इम्प्योरिटी चेक सकते हैं क्या वो शुद्ध है कि नहीं है। अगला है मॉलिक्यूलर टेक्निक इन माइक्रोबायोलॉजी, ठीक, माइक्रोबायोलॉजी में क्या इसका उपयोग है इसके बारे में हम लोग भी इसके माध्यम से जान सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, application in agricultural field. Agriculture में क्या इसका उपयोग है पहले वो समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए आपको डिफरेंट टाइप के, अ, जो भी, आ, फसलें आ रही हैं, हाइब्रिड फसलें आ रही हैं, अब वो जो आपके क्रॉप्स हैं, फसल्स हैं, उसका मॉलिक्यूलर टेक्निक से क्या रिलेशन है उसको आपको यहाँ पे जानना है, ठीक। अगर आपको कोई कोई फसल है, क्रॉप है, उसको ज़्यादातर मतलब ज़्यादा संख्या में उगाना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उगाने हैं तो क्या करते हैं हम लोग, संकर बीज यानी कि हाइब्रिड सीड को बोते हैं, ठीक। तो वो हाइब्रिड सीड की जो टेस्टिंग की जाती है वो मॉलिक्यूलर टेक्निक के माध्यम से ही होती है, ठीक ठीक। यानी कि अगर कोई सॉइल है, क्या सॉइल पे वो सीड अच्छे से जर्मिनेट करके अच्छे टाइप से फल को दे सकती है, उसका वो चेकिंग कर सकते हैं। डिफरेंट टाइप की जो यील्डिंग यानी कि पैदावार अत्यधिक करने वाले जो प्लांट है उसके डीएनए सीक्वेंस को हम लोग चेक कर सकते हैं, ठीक। उनके जीन्स को चेक कर सकते हैं, क्या वो अगले पीढ़ी में भी उसी प्रकार के पैदावार करेंगे कि नहीं, तो इसका उपयोग हम लोग यहाँ पे करते हैं। अगला है बायोकेमिकल यानी कि application of molecular technique in biochemistry. Biochemistry में क्या इसका उपयोग है, तो आइए इसको जानिए आप लोग कि biochemistry में इसका क्या उपयोग होता है। देखिए, जो डिफरेंट टाइप के ट्रेट्स आते हैं, ठीक, लक्षण जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक, आपके बॉडी में मतलब किसी जानवर में जीनोटाइप या फिनोटाइप एक अलग प्रकार का आपके अंदर ट्रेट्स उत्पन्न हो गया, तो उसको टेस्टिंग के लिए, उसके पहचान के लिए हम लोग इसका उपयोग करते हैं। यानी कि टेस्टिंग कब करेंगे, उसके मॉलिक्यूल्स को निकालेंगे, यानी कि उसके प्रोटीन्स को, उसके अमीनो एसिड को, उसको डीएनए, उसके आरएनए को, तो वहाँ से हम लोग उसको ले लेते हैं और उसको चेक किया जाता है मॉलिक्यूलर टेक्निक के माध्यम से, उसके सीक्वेंस को चेक किया जाता है, क्या वो उस किस कारण हुआ ऐसा लक्षण उसमें प्रदर्शित हुआ, क्या कोई जनरेशन में कोई चीज़ें नई उत्पन्न हो गई, म्यूटेशन तो नहीं हो गया, तो इन सब चीज़ों को यहाँ पे चेक किया जाता है। तो different types of molecular technique जैसे RNA, DNA, amino acid, protein, product, ठीक, manipulation of plant animal for desired phenotypic traits are analysis by molecular technique. यानी कि जैसे आपको कोई लक्षण उत्पन्न कराना है तो आप इसके माध्यम से चेकिंग कर सकते हैं, क्या ये प्र-, उस प्रकार की ट्रेट्स को शो करेगा कि नहीं, या कोई ट्रेट शो हो गया तो वो कैसे हुआ उसके बारे में यहाँ पे जानना, उस ट्रेट्स में जो भी लक्षण दिखाई पड़ रहे हैं क्या उसमें कोई डिजीज़ होगा, क्या डिजीज़ नहीं होगा, इसका भी उपयोग हम लोग इसी के माध्यम से करते हैं। अगला है application in application of biomolecule technique in biochemistry, sorry biotechnology. Biotechnology में आपका मॉलिक्यूलर टेक्निक का क्या उपयोग है उसको समझिए।
Molecular technique are used in DNA cloning. जो मॉलिक्यूलर टेक्निक है डीएनए की कॉपियाँ बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, यानी कि इसको डीएनए का थ्रेड है तो उसमें आप लोग एक दूसरा थ्रेड ला के जोड़ के इसकी कॉपी बना सकते हैं, यानी कि जो इसका एंटीजन होगा, एंटीबॉडी होगा, सॉरी जो इसके कोड होंगे वो कोड इसके क्या हो जाएंगे, इसके ठीक विपरीत कोड यहाँ पे लग जाएगा, जिसके द्वारा इसका, इसका कोड से कोरिलेट हो जाएगा, यानी कि इसी प्रकार का एक सीक्वेंस बन जाएगा। इसमें क्या करते हैं, इसको हम लोग जो अनवांटेड प्लेस होते हैं डीएनए के उसको काट के पेस्ट रिमूव कर देते हैं और नए को जोड़ दिया जाता है। तो यही प्रक्रिया इसमें होती है। आगे हम लोग पढ़-, पढ़ते हैं, जैसे एक चीज़ और, जैसे आपके बॉडी में इंसुलिन की मात्रा कम है, ठीक, एंजाइम की मात्रा कम है, तो उसका हम लोग एक नए डीएनए सीक्वेंस जोड़ करके आपके बॉडी में तो उसकी मात्रा को बढ़ा सकते हैं। लोग तो इंजेक्शन के माध्यम से भी इंसुलिन का फॉर्मेशन कराते हैं, बट ऐसे भी किया जा सकता है। अच्छा, इम्यूनो, अगर आपकी इम्यूनो सिस्टम सही नहीं है तो फिर भी इसका उपयोग हम लोग कर सकते हैं, ठीक। इसके माध्यम से हम लोग एनिमल्स के भी, ठीक है, ट्रांसजेनिक जो प्लांट होते हैं उसका भी फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक। और डीएनए, आरएनए जैसे पॉलीमरेज को भी इसके द्वारा हम लोग रीड कर सकते हैं और उसके बारे में बता सकते हैं। आगे है आपका application of molecular technique in food industry. Food industry में मॉलिक्यूलर टेक्निक का क्या उपयोग है उसको जानिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक। जैसे कोई फूड इंडस्ट्री है, कोई बेवरेज इंडस्ट्री है, आप फूड इंडस्ट्री में क्या-क्या बात, क्या-क्या चीज़ें कितनी कितनी परसेंटेज में मिलाई गई हैं उसकी चेकिंग करना किसका काम है, मॉलिक्यूलर टेक्निक का, ठीक। फॉर एग्जांपल कोई इंडस्ट्री में केक बनाया गया, अब केक में क्या जितने भी मटेरियल मिलाए गए हैं क्या वो एक सही रेशियो में है कि नहीं, ठीक। क्या उसमें किसी प्रकार की टॉक्सिक मटेरियल तो नहीं है जो खाने वाले को नुकसान करे, ठीक। ऐसी सब चीज़ों को वो क्या करता है, चेक करता है कि नहीं ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है, ठीक। उसी प्रकार जैसे एल्कोहल अल्कोहल वगैरह जहाँ पे बनाए जाते हैं तो एल्कोहल में कोई टॉक्सिक मटेरियल तो नहीं है, उसका कंसंट्रेशन सही है कि नहीं, उस पर जो भी चीज़ें इसेंशियल चीज़ें हैं क्या वो प्रचुर मात्रा में है कि नहीं, जिससे पीने वालों को ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, ठीक। अच्छी अच्छी जो आती हैं बेवरेज इंडस्ट्रिया में चीज़ें, उनकी बात यहाँ पे हो रही है, तो उनका चेकिंग करना किसका काम है, मॉलिक्यूलर टेक्निक का। चलिए अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे detection of detection of nucleic acid by gel electrophoresis. Gel electrophoresis के द्वारा हम लोग डिटेक्ट करेंगे किसका, न्यूक्लिक एसिड का। तो अगले लेक्चर में इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। अगर इसके दौरान भी कोई आपके डाउट, कोई क्वेश्चन कोई रह जाते हैं तो आप हमारे WhatsApp number nine five nine eight three zero eight zero four four पे व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप अपने डाउट क्वेश्चन को पूछ सकते हैं तथा टेलीग्राम से जुड़ करके पीडीएफ की प्राप्ति कर सकते हैं। और आपके अगर कोई क्वेरीज होते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं। ठीक, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को like, subscribe, share, bell icon जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमें मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ ही आएंगे।